बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में विज्ञान विषय में भोजन के घटक अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग छः, कक्षा सात में हिंदी विषय में दादी माँ कहानी व कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान भारतीय संविधान के लक्षण, मौलिक अधिकार व धर्मनिरपेक्षता भाग तीन।
जो हमने विज्ञान का भाग दो आपका पूर्ण कर लिया है। तो अध्याय दो जो था वो था भोजन के घटक के बारे में। हमने उसमें कई सारी चीज़ों को जाना, हमने अलग-अलग पोषक पदार्थों के बारे में जाना, उनके कार्यों के बारे में जाना, उसके बाद हमने संतुलित आहार को समझा और साथ ही हमने बहुत सारे अभावजन्य रोगों की बात की। तो बच्चों, अब इस पाठ से संबंधित अभ्यास प्रश्न हम हल करने वाले हैं और मुझे आशा है कि आप इन सभी प्रश्नों को आसानी से हल कर पाएंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। हमारे भोजन में जो मुख्य पोषक तत्व होते हैं वो हमने जाने थे और उनके नाम क्या हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण। तो बच्चों, ये सभी हमने पढ़े थे और मुझे आशा है आप सभी को ये अच्छे से याद होंगे। तो हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दूसरे प्रश्न में आपको कुछ कथन दिए हैं और आपको उनके नाम लिखने हैं। तो कथन के जो है वहां पूछा गया है, पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो बच्चों, आपको जरूर याद होगा कि हमने पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट और वसा ऐसे पोषक पदार्थ हैं जो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। अगला कथन है बच्चों, पोषक जो हमारे शरीर की वृद्धि और अनुरक्षण के लिए आवश्यक है। मुझे पता है आपको जरूर याद होगा। तो ऐसा पोषक पदार्थ कौन सा है? वो है प्रोटीन।
अगला कथन है, वह विटामिन जो हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक है, ऐसा विटामिन जिसका संबंध हमारी आंखों से है, देखने से है। तो बच्चों बिल्कुल याद होगा आपको, वो विटामिन है विटामिन ए। वह खनिज, चौथा देख रहे हैं बच्चों, वह खनिज जो अस्थियों के लिए आवश्यक है। तो ऐसा खनिज कौन सा था जो हमारी हड्डियों या हमारी अस्थियों के लिए आवश्यक है? तो बच्चों वो खनिज था कैल्शियम। बहुत आसान प्रश्न है ना बच्चों। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जिनमें निम्न पोषक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। तो आपको दो दो ऐसे पदार्थों के नाम बताने हैं जिनमें दिए गए पोषक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले वसा। तो बच्चों बिल्कुल याद होगा आपको कि वसा किसमें प्रचुर मात्रा में होती है? घी तथा तेल में। अलग-अलग प्रकार के सभी तेलों में वसा की मात्रा पाई जाती है। मंड, मंड हम जानते हैं कार्बोहाइड्रेट का ही एक प्रकार है और ये मिलता है हमें सबसे ज्यादा चावल में और आलू में। आहारी रेशे, आहारी रेशों को भी हमने समझा था बच्चों, किसमें मिलते हैं सबसे ज्यादा? तो याद करो हमने पढ़ा था, ये मिलते हैं हमें साबुत खाद्यान्न में यानी साबुत अनाज में, और मिलते हैं हमें ये सब्जियों तथा फलों में, सब्जियों तथा फलों में। आखिरी जो आपको बताना है जिस पोषक पदार्थ के बारे में, वो है प्रोटीन। तो प्रोटीन किसमें मिलता है बच्चों? बहुत अच्छी मात्रा में। तो बच्चों याद रखेंगे कि दालों में, विभिन्न प्रकार की दालों में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा बच्चों दूध से भी हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। तो थे ना सरल सवाल। बिल्कुल बच्चों आपको सभी पोषक पदार्थों के मुख्य स्रोतों को याद रखना है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौथे प्रश्न में आपको सही कथन पर सही का निशान लगाना है। तो प्यारे बच्चों मुझे पता है आप सभी आसानी से इन प्रश्नों को हल कर पाएंगे। शुरू करते हैं। पहला कथन है, केवल चावल खाने से हम अपने शरीर की पोषण आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। क्या ये सही है? नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि केवल चावल खाने से हमें सभी पोषक पदार्थ प्राप्त नहीं हो सकते। तो यह कथन गलत है। अगला कथन पढ़ते हैं बच्चों, संतुलित आहार खाकर अभावजन्य रोगों की रोकथाम की जा सकती है। तो ये कथन बिल्कुल सही है बच्चों कि यदि आप संतुलित आहार लेते रहते हैं तो अभावजन्य रोग उत्पन्न नहीं होते हैं। तो यह कथन हमारा बिल्कुल सही है। अगला कथन देखते हैं बच्चों, शरीर के लिए संतुलित आहार में नाना प्रकार के खाद्य पदार्थ होने चाहिए। बच्चों, नाना प्रकार का अर्थ क्या है? विभिन्न प्रकार या अलग-अलग प्रकार। तो आप याद रखेंगे कि हाँ, संतुलित आहार जब हम लेते हैं तो हमारे भोजन में अलग-अलग पदार्थों का सम्मिलन होना ही चाहिए। तो ये कथन भी सही है। अगला कथन है, शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए केवल मांस पर्याप्त है। तो ये सही है क्या बच्चों? नहीं, ये कथन सही नहीं है। सिर्फ मांस के द्वारा आपके संतुलित आहार की पूर्ति नहीं हो सकती और आपके शरीर में सभी पोषक पदार्थ नहीं जा सकते हैं। तो यह कथन भी गलत है। चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न पर। प्रश्न पांचवा, जहां आपको कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं और इन रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो बच्चों, रिक्त स्थान विटामिन डी के अभाव में होता है। तो आपको क्या बताना है कि कौन सा रोग विटामिन डी के अभाव में होता है। तो बच्चों, मुझे पता है आप जरूर याद कर चुके होंगे कि रिकेट्स, रिकेट्स वह रोग है जो कि विटामिन डी के अभाव में होता है। और हमने बात की थी कि इस रोग के कारण बच्चे की हड्डियां, अस्थियां मुलायम रहती हैं और वे मुड़ जाती हैं। दूसरा कथन है, खाली स्थान की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। याद है ना बच्चों, किसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है? Vitamin B one. Vitamin B one की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। अगला कथन है, विटामिन सी के अभाव से खाली स्थान रोग होता है। विटामिन सी की भी हमने बात की थी बच्चों, और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी नामक रोग होता है। स्कर्वी जो रोग था, जिसमें हमने ये बात की थी कि मसूड़ों के घाव नहीं भरना या मसूड़ों में घाव हो जाना इसका मुख्य लक्षण है। अगला जो कथन है, आखिरी कथन है, हमारे भोजन में खाली स्थान के अभाव से रतौंधी होती है। बच्चों, रतौंधी का अर्थ है रात को न देख पाना, यानी अंधेरे में, रात में अंधेरा होता है ना बच्चों, तो रात को न देख पाना। तो किसकी कमी से यह रोग उत्पन्न होता है? आप सभी जानते हैं कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी का रोग उत्पन्न होता है। तो बच्चों, हमने आपके सभी अभ्यास प्रश्न हल कर लिए हैं और अगली कक्षा में हम आपका नया पाठ शुरू करने वाले हैं और इस पाठ को आप बहुत अच्छे से दोहरा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में हिंदी विषय में दादी माँ कहानी।
बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का पाठ दो पढ़ रहे हैं, जिसका की नाम है दादी माँ, जो कि एक कहानी है और इस कहानी को लिखा है हमारे कहानीकार शिव प्रसाद सिंह जी ने। बच्चों, पाठ का शीर्षक पढ़कर, कहानी का शीर्षक पढ़कर आपके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे और चलने भी चाहिए, क्योंकि कहानी का शीर्षक है ही ऐसा। बच्चों, दादी से तो सभी परिचित होंगे, आप सभी के घर में भी दादी माँ होती है, जिन्हें कि हम अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से पुकारते हैं। जैसे कहीं हम अम्मा कहते हैं, कहीं दादी कहते हैं, कहीं जीजी कहते हैं, कहीं पर हम भाबू कहते हैं और कहीं पर माँ भी कहा जाता है। बच्चों, वह हमारी दादी माँ होती है और उनके मन में हमारे लिए बहुत अधिक प्रेम और स्नेह होता है और हम भी बच्चों उन्हें इतना ही अधिक स्नेह करते हैं क्योंकि हम उनके दुलारे होते हैं। बच्चों, आप सभी के साथ भी ऐसा ही होता होगा, जब कभी आप कोई गलती कर देते हैं या आपसे भूल से कोई अपराध हो जाता है तो आपके माताजी पिताजी जब आपको डांटने के लिए आते होंगे तो आप उनकी गोद में जाकर, यानी दादी माँ की गोद में जाकर छिप जाते होंगे, उनके आगे पीछे हो जाते होंगे और फिर आपके माताजी पिताजी आपको डांट नहीं पाते होंगे, क्योंकि दादी का दुलार ही, प्यार ही इतना अधिक होता है कि वह हमारे मम्मी पापा को भी कुछ नहीं कहने देती है। तो बच्चों, हम भी दादी से इतना ही प्यार करते हैं। तो आज की जो कहानी है वह है दादी माँ, जिसको लिखा है हमारे कहानीकार शिव प्रसाद सिंह जी ने। बच्चों, ये जो कहानी है दादी माँ, उसको पढ़कर भी आपके मन में यही चल रहा होगा कि लेखक ने किसकी दादी माँ के बारे में लिखा है। तो मैं आपको बताती हूँ, लेखक ने इस कहानी में स्वयं की दादी माँ के बारे में लिखा है और संस्मरणात्मक विधा के रूप में कहानी लिखी है। संस्मरणात्मक विधा क्या होती है? जिसमें लेखक अपने जीवन की घटित हुई घटनाओं को याद करता है और उनको आधार बनाकर कहानी लिखता है, वह संस्मरणात्मक विधा की कहानी है। इस पाठ में लेखक ने अपनी दादी जी के बारे में संस्मरणात्मक विधा में लिखा है। लेखक की दादी जी का देहांत हो जाता है, उन्हें सूचना मिलती है कि अपनी दादी जी का देहांत हो गया है। तो लेखक के सामने धीरे धीरे उनके साथ घटित हुई जितनी भी घटनाएँ हैं, जो कि बचपन से बड़े होने तक दादी जी से संबंधित जितनी भी बातें हैं, वो उन्हें याद आती है और वे उन सभी बातों को कहानी के रूप में प्रस्तुत करते हैं। बच्चों, इस कहानी में लेखक ने अपनी दादी जी के व्यक्तित्व का बहुत ही सुंदर तरीके से चित्रण किया है और यह चित्रण तो जब आप कहानी पढ़ेंगे तब आपके सामने एकदम साकार हो जाएगा। बच्चों, अब मैं आपको यह कहानी पढ़ाना शुरू करूं उससे पहले मैं आपको इस पाठ के छोटे से परिचय की तरफ लेकर चलती हूँ। चलते हैं हमारे कहानी के परिचय की तरफ, देखते हैं क्या बताया है। दादी माँ कहानी शिव प्रसाद सिंह जी के द्वारा लिखित एक सुप्रसिद्ध कहानी है। तो बच्चों, इस कहानी से संबंधित हमारा पहला प्रश्न जो कि आप सभी लोगों को पता है और इसका उत्तर भी आप सभी लोग याद कर लेंगे, क्या है कि हमारी कहानी दादी माँ का लेखक कौन है, इस दादी माँ कहानी को किसने लिखा है। तो बच्चों, इस दादी माँ कहानी को शिव प्रसाद सिंह जी के द्वारा लिखा गया है। फिर देखिए, पाठ में लेखक और उसकी दादी माँ के बीच घनिष्ठ आत्मीय संबंध को बताया गया है। लेखक ने इस कहानी में दादी माँ की मृत्यु हो जाने पर दादी माँ के व्यक्तित्व की विशेषताओं को बहुत ही गहराई के साथ व्यक्त किया है। हाँ बच्चों, लेखक को सूचना मिलती है एक पत्र के जरिए कि उनकी दादी जी का देहांत हो गया है। लेखक को दुख होता है और दुख होने के साथ साथ लेखक के मन में, लेखक के मन में बहुत सारे विचार आते हैं और उन्हें अपने जीवन की पुरानी घटनाएँ याद आती हैं जिसमें उनका दादी जी के साथ साथ होता है और उन घटनाओं के जरिए ही लेखक ने अपनी दादी जी के व्यक्तित्व का बहुत ही खूबसूरती और गहराई से वर्णन किया है। तो बच्चों, चलते हैं कहानी की तरफ, देखते हैं लेखक ने क्या लिखा है, जानते हैं लेखक की दादी जी के बारे में कि लेखक की दादी जी कैसी थी। देखिए, कमजोरी ही है अपनी, पर सच तो यह है कि जरा सी कठिनाई पड़ते बीसों गर्मी, बरसात और बसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा नहीं तो प्राय अनमना सा हो जाता है। लेखक अपने खुद के व्यक्तित्व की एक विशेषता बता रहा है कि उसके सामने अगर कोई थोड़ी सी भी कठिनाई आ जाती है तो वह अनमना सा हो जाता है, घबरा भी जाता है, जबकि वह बहुत बड़ा हो चुका है। बहुत बड़ा हो चुका है, इस बात का पता हमें कैसे चल रहा है? वो कह रहा है बीसों गर्मी, गर्मी साल में एक बार ही आती है, बीसों बरसात जो कि साल में एक बार ही आती है बरसात का मौसम, और बसंत का मौसम भी साल में एक बार आता है। यानी लेखक यह बता रहा है कि उसने अपने जीवन में बहुत सारी गर्मी, बरसात और बसंत का मौसम देख लिया है, वह बहुत बड़ा हो गया है, फिर भी उसके पास अगर जरा सी भी कठिनाई आती है तो उसका मन अनमना सा हो जाता है, बेचैन सा हो जाता है। फिर देखिए, मेरे शुभचिंतक मित्र मुंह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और पीठ पीछे मुझे कमज़ोर, जरा सी प्रतिकूलता से घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। बच्चों, ऐसा आपके साथ भी होता होगा। आपके जो कुछ मित्र हैं वह मुंह पर तो आपकी बड़ाई करते होंगे और पीठ पीछे आपकी कमियां निकालते होंगे। बच्चों, ऐसा लेखक अपने स्वयं के बारे में भी बता रहा है कि उनके जो शुभचिंतक मित्र हैं, जो कि उनका भला चाहते हैं, वो क्या करते हैं, मुंह पर तो वो आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और मेरे पीठ पीछे मुझे कमज़ोर बताते हैं और जरा सी भी परेशानी आ जाए उससे घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं सोचता हूँ, अच्छा अब कभी उन बातों को न सोचूंगा, ठीक है जाने दो, सोचने से होता ही क्या है, पर बरबस मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ शीतल किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। बच्चों, आप इस लाइन पर जरा गौर कीजिए। ये जो पंक्ति है, इस पंक्ति के द्वारा लेखक किसी का चित्रण कर रहा है और वह चित्रण किए जाने वाली मूर्ति कौन है? वह लेखक की दादी माँ है, जिसके बारे में लेखक ने कितना अच्छा लिखा है। बरबस मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ, यानी लेखक यह बता रहा है कि उनकी दादी माँ इतनी अच्छी हैं। शरद की शीत किरणें, शरद की शीत किरणें आप जानते हो, जब शरद पूर्णिमा होती है, जो कि सर्दी आती है उससे पहले पूर्णिमा आती है, उसे हम शरद पूर्णिमा कहते हैं, जो कि कार्तिक महीने की पूर्णिमा होती है। उस शरद पूर्णिमा की जो किरणें होती हैं बहुत साफ होती हैं, बहुत शीतल होती हैं कि किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। तो उनकी दादी जी इतनी अच्छी थी कि वो लेखक अपनी दादी जी की तुलना शरद की शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ कहकर कर रहे हैं और शीतल उनके स्वभाव को बता रहे हैं। फिर देखिए आगे, मुझे लगता है जैसे कुंवार के दिन आ गए हैं। बच्चों, ये कुंवार के दिन क्या होते हैं? बच्चों, ये जो कुंवार है ये हिंदी कैलेंडर के महीनों में से एक महीने का नाम है। हिंदी कैलेंडर जो कि हमारा चैत से शुरू होता है और फागुन माह पर ख़त्म होता है, उसमें से एक महीने का नाम है कुंवार, जिसे कि हम अश्विन या आसोज के नाम से भी जानते हैं। तो क्या कह रहा है लेखक? मुझे लगता है जैसे कुंवार के दिन आ गए हैं, मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है। बच्चों, कुंवार का कौन सा महीना होता है? कुंवार का महीना सावन और भाद्रपद, जिसे कि हम ग्रामीण भाषा में भादो के नाम से जानते हैं। सावन भादो के बाद का जो महीना होता है वो कुंवार का महीना होता है। सावन और भादो, भादो में बहुत अच्छी बारिश होती है। कभी-कभी थोड़ी बारिश हमें कुंवार के महीने में भी देखने को मिलती है और सावन भादों में जो बारिश होती है उसका पानी इकट्ठे हो जाता है और इकट्ठे होने के बाद वो जब एक जगह इकट्ठा हो जाता है तो हवा के साथ उसमें लहरें उत्पन्न होती हैं। ऐसे ही लेखक हमें बता रहा है, मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है। यानी बरसात का जो पानी इकट्ठा हुआ था वह कुंवार के महीने में चलने वाली हवा से हिलता रहता है। दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और साई की अधगली घासें, घेवर और बनप्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीज सूरज की गर्मी में खौलते हुए पानी में सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं। बच्चों, ये सिवान क्या है? सिवान हम गांव की सीमावर्ती भूमि को कहते हैं, जहां पर पानी, बारिश का पानी पड़ता है और वह नाले के रूप में बहता हुआ आता है और अपने साथ मोथा और साई की घासें लेकर आता है। और वे घासें कैसी हो जाती हैं? वे घासें अधगली हो जाती हैं। घेवर और बनप्याज की जड़ें लेकर आता है और नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीज सूरज की गर्मी में खौलते हुए, खौलना यानी कि उबलना, और वो जो पानी है वह सूरज की गर्मी में उबल उबल कर उबलता है, वह पानी उबलता है और उसके पानी में ये मोथा साई की अधगली घासें, घेवर और बनप्याज की जड़ें और नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीज खौलते हैं और सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं। यानी उस पानी में से अजीब सी गंध आती है। रास्तों में कीचड़ सूख गया है और जो कंवार का महीना होता है उसमें सूरज की धूप हमें तेज लगती है, जिससे कि रास्ते का कीचड़ सूख जाता है और गाँव के लड़के किनारों पर झाग भरे जलाशयों में धमाके से कूद रहे हैं। जलाशय यानी कि तालाब। और गाँव में लड़के क्या करते हैं, बारिश जाने के बाद में, बारिश के होने के बाद में जो तालाब होते हैं उनमें पानी इकट्ठा हो जाता है, उसमें कूद कूद कर नहाते हैं। फिर देखिए, अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि हर मौसम अपने साथ एक अलग वातावरण लेकर आता है और हर मौसम में अपने जगह के खाने पीने की अलग अलग वस्तुएँ होती हैं। देखिए, आषाढ़ में आम और जामुन न मिले। लेखक यह बता रहा है कि साढ़ में हमें आम और जामुन मिलते हैं और चिंता नहीं, अगहन में चिवड़ा और गुड़ न मिले दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी ना मिले अफसोस नहीं, पर कुंवार के दिनों में इस गंध पूर्ण भरे झाग भरे जल में कूदना ना हो तो बड़ा बुरा मालूम होता है। बच्चों, ये जो गद्यांश है इसमें लेखक ने हमें चार महीनों के नाम बताए हैं। देखिए, आषाढ़, अगहन, चैत और कुंवार, ये जो चार है ये हमारे हिंदी कैलेंडर के महीने हैं, जिनमें आषाढ़, आषाढ़ जो कि बारिश का पहला महीना होता है, जो कि सावन से पहले आता है। अगहन, अगहन जिसे कि हम मनसिर या मार्गशीर्ष कहते हैं। चैत, चैत्र जो कि हमारे हिंदी कैलेंडर का पहला महीना होता है। कुंवार, कंवार जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि यह अश्विन माह कहलाता है। तो लेखक यह कह रहा है कि अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती है। लेखक को साढ़ में आम और जामुन ना मिले तो चिंता नहीं, आम और जामुन मिलते हमेशा आषाढ़ के महीने में ही हैं, भरपूर मात्रा में आते हैं, तो लेखक को चिंता नहीं। और मनसर में चिवड़ा और गुड़ ना मिले तो भी लेखक को दुख नहीं है। चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी ना मिले तो भी लेखक को अफसोस नहीं है, लेकिन कुंवार के दिनों में इस गंधपूर्ण झाग भरे जल में कूदना ना हो तो बड़ा बुरा मालूम होता है। यानी लेखक जब तक कुंवार के महीने में जो झागपूर्ण जलाशय होते हैं उनमें कूदकर नहाता नहीं है तब तक लेखक को अच्छा नहीं लगता है, यानी कूदने को नहीं मिलता तो लेखक को अच्छा नहीं लगता। मैं भीतर हुड़क रहा था, यानी मेरे मन में भीतर ही भीतर चाहत हो रही थी कि मैं भी जलाशय में कूदूं। फिर देखिए, दो एक दिन ही तो कूद सका था, नहा धोकर बीमार हो गया। हल्की बीमारी न जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। थोड़ा थोड़ा ज्वर हो, ज्वर यानी बुखार हो, सर में साधारण दर्द और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबू, लेकिन इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी।
जर जो चढ़ा चढ़ता ही गया, यानी कि लेखक को बहुत तेज बुखार हो गया था, वह आम बुखारों की तरह साधारण नहीं था। रजाई पर रजाई और उतरा रात 12 बजे के बाद, यानी कि लेखक को बहुत ही तीव्र बुखार हो गया था। दिन में मैं चादर लपेटे सोया था। दादी माँ आई। बच्चों, हमारी कहानी में लेखक की दादी माँ का प्रवेश हो रहा है। यहाँ पर देखिए, शायद नहाकर आई थी उसी झाग वाले जल में, यानी लेखक की दादी माँ आती है, वो नहाई हुई आई थी और नहाकर भी कहाँ आई थी? उस झाग वाले जल में जिसमें कि लेखक को नहाना बहुत अच्छा लगता है। पतले दुबले स्नेह सने शरीर पर सफ़ेद किनारीहीन धोती। बच्चों, ये धोती है। संसे सफ़ेद बालों के सिरों पर सद्य टपके हुए जल की शीतलता। बच्चों, ये जो पंक्तियाँ हैं ये लेखक की दादी माँ का चित्रण कर रही हैं, बता रही हैं कि लेखक की दादी माँ कैसी थी, लेखक की दादी माँ का जो शरीर था वह कैसा था, पतला दुबला था। और इस पतले दुबले स्नेह से भरे हुए शरीर पर उन्होंने सफ़ेद किनारीहीन धोती पहन रखी थी और जो उनके बाल थे वो सन के समान सफ़ेद थे और चूंकि वो नहाकर आई थी, सिर धोकर आई थी, इसलिए उनके बालों के सिरों पर सद्य यानी अभी टपके हुए जल की शीतलता दिख रही थी। जब हम सर धोकर नहाते हैं तो हमारे बालों से पानी टपकता रहता है, ऐसे ही लेखक की दादी माँ के बालों से पानी टपक रहा था। आते ही उन्होंने सर पेट छुए। देखिए लेखक की वो कितनी चिंता करती हैं कि लेखक पता है बीमार है, तो जब वो नहाकर आई हैं तो नहाकर आते ही उन्होंने लेखक के सर और पेट छुए। आंचल की गांठ खोल किसी अदृश्य शक्तिधारी, बच्चों ये शक्तिधारी है, शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुंह में डाली और माथे पर लगाई। बच्चों, जब कभी आप बीमार होते होंगे तो आपकी दादी जी भी ऐसा ही करती होंगी, आपको बार-बार देखती होंगी जैसे कि लेखक की देख रही हैं। दिन रात चारपाई के पास बैठी रहती, यानी कि लेखक जिस खाट पर, जिस पलंग पर सोया हुआ रहता उस पर बैठी रहती, कभी पंखा झलती, कभी जलते हुए हाथ पैर कपड़े से सहलाती, सर पर दालचीनी का लेप करती और बीसों बार छू छू कर जर का अनुमान करती, यानी कि बार बार वो यह देखती कि लेखक का बुखार उतरा या नहीं। फिर देखिए, हांडी में पानी आया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छौंका कि नहीं, खिचड़ी में मूंग की दाल एकदम मिल तो गई है ना, कोई बीमार के यहाँ घर सीधे घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया।
आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती। लेखक की दादी माँ लेखक से इतना अधिक स्नेह करती थी कि जब तक लेखक ठीक नहीं हुआ या जब तक लेखक को बीमार रहा, लेखक बीमार रहे, वे लेखक की चारपाई के पास बैठी रही, उसके सिर पर गर्म ठंडे पानी की पट्टी करती रही, दालचीनी का लेप करती रही और वह यह देखती रही कि हांडी में पानी गर्म हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि बीमार व्यक्ति को हम गर्म पानी के पिलाते हैं। और वे ये देख रही हैं कि चावल मूंग की जो खिचड़ी है उसमें दाल ढंग से मिली है कि नहीं मिली है, उसमें पीपल का छौंक दिया गया है कि नहीं दिया गया है, कहीं ऐसा तो नहीं कोई व्यक्ति बाहर से आया हो और सीधे आकर लेखक से मिलकर तो नहीं चला गया हो। इस तरह के बहुत सारे प्रश्न वो घर वालों से पूछती थी और उन्हें परेशान कर दिया करती थी। दादी माँ को गवई गांव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। यानी दादी जी वो इतनी अधिक मजबूत थी, इतनी अधिक उनकी याददाश्त थी कि उन्हें अपने गांव की पचास किस्मों की दवाइयाँ याद थी। गांव में कोई बीमार होता उसके पास पहुंचती और वहाँ भी वही काम, हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती। बच्चों, ये दादी माँ के व्यक्तित्व की विशेषता बताई जा रही है कि दादी माँ इतनी अधिक सेवा भाभी थी कि उन्हें कहीं से भी पता चलता गांव में कोई भी व्यक्ति बीमार है तो वो तुरंत बीमार के पास पहुंच जाती और उसकी सेवा करती और क्या करती, देखिए, हाथ से छूकर देखती, माथा छूती, पेट छूती। और बच्चों यहाँ तक कि ये जो मलेरिया, सरसाम यानी मूर्छा और जो निमोनिया जैसी बीमारी है उनको तो वो देखकर ही बता देती थी कि इस व्यक्ति को क्या हुआ है, किस रोग से पीड़ित है। महामारी और विसूचिका यानी हैजा के दिनों में रोज सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग, लवंग यानी कि लौंग और गुड़ मिश्रित जलधार, गुग्गल और धूप यानी उनके अपने खुद के नियम थे, वो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखती थी और दूसरों के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखती थी। फिर देखिए, सफाई कोई उनसे सीख ले, दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वे बस जैसे पागल हो जाती। बुखार तो मुझे अब भी आता है। बच्चों, ये बात और थी कि लेखक की दादी माँ थी वो बहुत अधिक सफाई पसंद थी और बीमार व्यक्ति जो कोई होता है उसकी तो हमें स्वच्छता और सफाई का बहुत अधिक ध्यान देना होता है, क्योंकि अगर हम बीमार व्यक्ति से स्वच्छता और सफाई का ध्यान नहीं रखेंगे तो उनके जो बीमारी के रोगाणु हैं वो हमको लग सकते हैं, हमें प्रभावित कर सकते हैं। दादी माँ इस बात को जानती थी, इसलिए वो लेखक के बिस्तर जिसमें कि चादर और गिलाफ यानी कि तकिए के कवर वगैरह बदलवाती थी। अगर कोई नहीं बदलता तो वो परेशान हो जाती थी। और देखिए, अब लेखक को बुखार अभी भी आता है, नौकर पानी दे जाता है, मैस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू। बच्चों, चूँकि लेखक हमारा छात्रावास में रहता है और छात्रावास में भोजन कहाँ बनता है? मैस में बनता है, मैस में ही खाया जाता है और जो वहाँ का इंचार्ज होता है उसे हम मैस महाराज कहते हैं। तो जब अब कभी यह लेखक हमारे बीमार होते हैं तो मैस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू दे जाते हैं। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर की शीशे की तिताई के डर से बुखार भाग भी जाता है। बच्चों, ये कुनैन क्या होती है? ये कुनैन मलेरिया की दवाई होती है, जो कि जिसमें कि कुनैन मिली हुई होती है और उसका स्वाद बहुत ही कड़वा और तीखा होता है। तो लेखक यही कह रहा है कि कुनैन मिक्सचर की शीशी की तिताई यानी तीखेपन के डर से बुखार भाग जाता है, पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं होता, यानी लेखक को यह बुखार अच्छा नहीं लगता। किशन भैया की शादी ठीक हुई, दादी माँ के उत्साह और आनंद का क्या कहना। यानी जब लेखक के बड़े भाई किशन भैया की शादी हुई उस समय दादी माँ बहुत अधिक उत्साहित थी और दादी माँ को बहुत ही अधिक आनंद आया। दिन भर गायब रहती, सारा घर जैसे उन्होंने सर पर उठा लिया हो। पड़ोसने आती, बहुत बुलाने पर दादी माँ आती और कहती, बहन बुरा ना मानना, कार परोजन का घर ठहरा, यानी कि शादी विवाह का घर ठहरा, एक काम अपने हाथ से ना करूं तो होने वाला नहीं। यहाँ पर जो लेखक की दादी माँ है वो यह बता रही है कि उनके घर में शादी है और करने वाली वो है, अगर वो कोई भी काम अपने हाथ से नहीं करती हैं तो काम नहीं होता है। जानने को यों भी सभी जानते थे कि दादी माँ कुछ नहीं करती, लेकिन पड़ोसने थी वो जानती थी कि दादी माँ करती कुछ भी नहीं है, पर किसी काम में उनकी अनुपस्थिति वस्तुतः विलंब का कारण बन जाती और विलंब यानी देरी का कारण। शादी विवाह के अवसर पर बहुत सारे काम होते हैं और ये दादी जी इतनी अधिक प्रिय थी, इतनी अधिक अच्छी थी कि उनकी उपस्थिति के बिना कोई भी कार्य नहीं किया जाता था और जब तक वो अनुपस्थित रहती थी तब तक काम शुरू ही नहीं किया जाता था, जिससे कि कार्य में विलंब हो जाया करता था। फिर देखिए, उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन दोपहर को मैं घर लौटा, बाहरी निकसार में, निकसार यानी कि निकलने के स्थान में दादी माँ किसी पर बिगड़ रही थी, यानी दादी माँ किसी से लड़ रही थी। देखा पास के कोने में दुबकी रामी की चाची खड़ी है। दादी माँ किससे लड़ रही थी? रामी की चाची से लड़ रही थी। क्या कह रही थी देखिए, सो ना होगा धन्नो, रुपये मैं सूद के आज ही दे दे। सूद यानी ब्याज के, यानी रुपये आज ही ब्याज सहित लौटा दे, तेरी आंख में तो शर्म है नहीं, मांगने के समय कैसी आई थी, पैरों पर नाक रिगड़ती फिरी, किसी ने एक पाई भी न दी, अब लगी है आजकल करने, फसल में दूंगी, फसल में दूंगी, अब क्या तेरी खातिर दूसरी फसल कटेगी। देखिए दादी दादी जी ने जो रामी की चाची थी उनको उनकी ज़रूरत के वक्त पैसे दिए थे उधार, और रामी की चाची ने कहा था कि जल्दी लौटा देगी, लेकिन रामी की चाची उन्हें लौटा नहीं पाई। तो दादी जी उनसे लड़ रही है, कह रही है कि जब तुझे किसी ने भी पैसे नहीं दिए तब मैंने तुझे पैसे दिए, लेकिन तुम मुझे ये पैसे अभी नहीं लौटा रही हो, आजकल आजकल करती हो और अब कहती हो कि फसल कटेगी जब लौटाऊंगी, अब क्या तुम्हारे लिए दूसरी फसल कटेगी, यानी कि फसल कट चुकी है, रामी की चाची ने अभी तक भी पैसे नहीं लौटाए हैं। फिर देखिए, दूंगी मालकिन रामी की चाची रोती हुई दोनों हाथों से आंचल पकड़े दादी माँ के पैरों की ओर झुकी, बिटिया की शादी है, आप न दया करेंगी तो उस बेचारी का कैसे निस्तार कैसे होगा। देखिए रामी की चाची क्या कह रही है, बिटिया की शादी है, अगर आप ही दया नहीं करेंगी तो उसका बेचारी का निस्तारण या विवाह कैसे होगा। हट हट, अभी नहा के आ रही हूँ। दादी माँ पीछे हट गई। जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरज से कहा, बेचारी गरीब है, दे देगी, चल चल चला है समझाने। जब लेखक के सामने इतनी बातें हो रही थी तो लेखक ने अपनी दादी को समझाने का प्रयत्न किया और जो लेखक की दादी जी हैं वो लेखक से क्या बोली, चल चल चला है समझाने, यानी तू मुझे समझाएगा। फिर देखिए, मैं चुपके से आंगन की ओर चला गया, कई दिन बीत गए, मैं इस प्रसंग को एकदम भूल सा गया, यानी मेरे दिमाग से यह बात बिल्कुल ही गायब हो गई। एक दिन रास्ते में रामी की चाची मिली, वह दादी को पूतो फलो दूधो नहाओ का आशीर्वाद दे रही थी। बच्चों, आशीर्वाद तो हम किसी को जब देते हैं जब किसी ने हमारे लिए बहुत अच्छा काम किया हो। आपने देखा कि पिछले कुछ पंक्तियों में रामी की चाची के ऊपर तो दादी जी बिगड़ रही थी और कुछ दिनों के बाद वो उन्हें पूतो फलों और दूधो नहाओ का आशीर्वाद दे रही थी। ऐसा क्या हुआ देखते हैं। मैंने पूछा, क्या बात है धन्नो चाची? तो बच्चों ध्यान दीजिए, जो हमारी रामी की चाची है उसका नाम धन्नो है। तो उसने विह्वल होकर कहा, उरिन हो गई बेटा, भगवान भला करे हमारी मालकिन का, कल ही आई थी, पीछे का सभी रुपया छोड़ दिया। यानी रामी की चाची ने जो कर्ज ले रखा था वह पीछे का जितना भी रुपया था सब छोड़ दिया, ऊपर से दस रुपए का नोट देकर बोली, देखना धन्नो, जैसी तेरी बेटी वैसी मेरी, दस पाँच रुपए के लिए हंसाई ना हो, देवता है बेटा देवता। बच्चों, ये जो पंक्तियाँ हैं ये दादी माँ की एक बहुत ही अच्छी विशेषता की ओर इशारा कर रही है कि दादी माँ बहुत ही अधिक उदार है, बहुत ही अधिक दयालु है कि उन्होंने मौके की स्थिति को देखते हुए, समय की स्थिति को देखते हुए जो रामी की चाची ने कर्जा लिया था वह सारा का सारा माफ़ कर दिया और ऊपर से रामी की चाची को दस रुपये और दिए और कहा, जैसी तेरी बेटी है वैसी मेरी बेटी है, इसका विवाह अच्छी तरह से करना, दस पाँच रुपए के लिए हंसाई मत करना। फिर देखिए, उस रोज़ तो बहुत डांट पड़ रही थी। मैंने पूछा, वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू, रुपये देकर डांटे भी ना तो क्या लाभ। मैं मन ही मन इस तर्क पर हंसता हुआ आगे बढ़ गया। यानी कि लेखक इस विचार को सुनते हुए हंसते हुए आगे बढ़ गया। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो के पाठ दो दादी माँ कहानी का प्रथम भाग पढ़ा, जिसमें आपने देखा कि लेखक ने कितने अच्छे तरह से अपनी दादी के व्यक्तित्व की बहुत सारी विशेषताओं को उजागर किया है। बच्चों, आप सभी लोगों की दादी माँ भी ऐसी ही होंगी, कुछ कुछ विशेषताएं लेखक की दादी से मिलती जुलती होंगी। बच्चों, इस कहानी का अगला भाग हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार बच्चों।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान, भारतीय संविधान के लक्षण, मौलिक अधिकार व धर्मनिरपेक्षता भाग तीन।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सामाजिक और राजनीतिक जीवन भाग तीन का प्रथम अध्याय भारतीय संविधान, जिसके तहत हम पढ़ चुके हैं संविधान किसे कहते हैं और किसी भी देश के लिए संविधान क्यों आवश्यक होता है या संविधान निर्माण के उद्देश्य क्या-क्या होते हैं। साथ ही हमने पढ़ा भारतीय संविधान निर्माण की प्रक्रिया क्या थी, उसके मुख्य मुख्य बिंदु हम पढ़ चुके हैं। साथ ही हम देख रहे थे कि संविधान निर्माण के पश्चात उसके मुख्य आयाम कौन-कौन से निर्धारित किए गए, यानी भारतीय संविधान के मुख्य आयाम कौन-कौन से हैं। संघवाद, संसदीय शासन पद्धति और शक्तियों का बंटवारा, इन तीनों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। इससे पहले के वीडियो में इन सभी के बारे में हमने विस्तार से चर्चा की है। उम्मीद करती हूँ आपने वह वीडियो अवश्य देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो देख लीजिए। आज हम पढ़ेंगे मौलिक अधिकार और धर्मनिरपेक्षता, इन दोनों बिंदुओं के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, मौलिक अधिकार क्या होता है? आपको पता है कि हमारे भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार वाला जो भाग है उसे भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहा गया है। यानी भारतीय संविधान की अंतरात्मा किसे कहा गया है? मौलिक अधिकार वाले भाग को।
अंतरात्मा क्यों कहा गया है? क्योंकि यह भाग पूरे संविधान का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है और इसमें क्या होता है, नागरिकों के जो अधिकार होते हैं वो सभी इसमें आते हैं। बच्चों, मौलिक अधिकारों की हमारे देश को या किसी भी देश को आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि मौलिक अधिकार में सामान्य जनता के वो अधिकार होते हैं जो राज्य की शक्तियों से बचाव करते हैं। यानी मौलिक अधिकार में देश के सभी नागरिकों को राज्य की सत्ता के मनमाने व निरंकुश उपयोग से बचाव व व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा के लिए भारतीय संविधान में छह मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। इसमें दो चीज आई, किससे रक्षा करता है? भारत की रा, राज्य की सत्ता के मनमाने उपयोग से, यानी कि जो राज्य में लोग बैठे हैं, जो सत्ता में लोग बैठे हैं, वो क्या करते हैं, अगर वो अपनी सत्ता का दुरुपयोग करते हैं किसी सामान्य जनता के लिए, तो व्यक्तिगत रूप से मौलिक अधिकार उनकी रक्षा करते हैं। साथ में ही उनको क्या प्रदान करते हैं, न्याय प्रदान करते हैं। यह कार्य किसका होता है? मौलिक अधिकारों का। अगर हम हमारे भारत के संविधान की बात करते हैं तो भारतीय संविधान में छह मौलिक अधिकार हैं। कितने मौलिक अधिकार हैं? छह मौलिक अधिकार हैं। ये मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं? यहाँ पर आप देख सकते हो, पहला अधिकार समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार और चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा है सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार और अंतिम छठा है संवैधानिक उपचार का अधिकार। बच्चों, ये जो छह मौलिक अधिकार हैं ये हमारे भारतीय संविधान में वर्णित है। दोबारा से देख सकते हैं, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार और लास्ट में संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में विज्ञान विषय में भोजन के घटक अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग छः, कक्षा सात में हिंदी विषय में दादी माँ कहानी व कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान, भारतीय संविधान के लक्षण, मौलिक अधिकार व धर्मनिरपेक्षता भाग तीन। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में अंग्रेजी विषय में बुक हनी साकल से who did Patrick's homework भाग एक व कक्षा सात में अंग्रेजी विषय में किंग्स थ्री क्वेश्चंस भाग एक।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.